कितना स्पष्ट होता आगे बढ़ते जाने का मतलब अगर दसो दिशाएं हमारे सामने होती हमारे चारो ओर नहीं कितना आसान होता चलते चले जाना यदि केवल हम चलते होते बाकी सब रुका होता मैंने अक्सर इस उल जलुल दुनिया को दस सिरों से सोचने और बीस हाथों से पाने की कोशिश में अपने लिए बेहद मुश्किल बना लिया है शुरू शुरू में सब यहीं चाहते हैं कि सब कुछ शुरू से शुरू हो लेकिन अंत तक पहुंचते पहुंचते हिम्मत थार जाते हैं हमें कोई दिल्चस्पी नहीं रहती कि वह सब कैसे समाप्त होता है जो इतनी धूंधाम से शुरू हुआ था हमारे चाहने पर दुर्गमवनों और उंचे परवतों को जीतते हुए जब तुम अंतिन उंचाई को भी जीत लोगे जब तुम्हें लगेगा कि कोई अंतर नहीं बचा अब तुम में और उन पत्थरों की कठोरता में जिन्हें तुमने जीता है जब तुम अपने मस्तक पर बर्फ का पहला तूफान झेलोगे और कापोगे नहीं तब तुम पाओगे की कोई फरक नहीं सब को जीत लेने में और अंत तक हिम्मत नहारने में झाल